बाई और बहनों, जम्मु कश्मीर और लदाख नई संभावनाओं को गले लगा रहा है, लेकिन मैं हरान हूँ कि विपक्ष के हमारे साथी इसमें भी राजनीतिक स्वार्थ ढून रहे हैं। इतना बड़ा फैसला देश ने लिया है, ये ठीक से लागू हो पाए और कम से कम परेशानी के साथ लागू हो पाए, इसके लिए पूरा देश एक जूट है, है कि नहीं है? इंदुस्तान के हर कौने में लोग एक जूट है कि नहीं है, गाउं का भी इंसान साथ है कि नहीं है, पडाली का भी साथ है कि नहीं है, अनपड़ व्यक्ति भी साथ है कि नहीं है, बड़े बुजुर्ग भी साथ है कि नहीं है, नवजवान भी साथ है कि नहीं है, लेकिन दुर्भाग्य से कॉंग्रेस के, NCP के वरिष्ट नेताओं को जिस तरह का बरताव और सयोग करना चाहिए था, वो दिख नहीं रहा है. विपष्ट के नाते वो सरकार के अलोचना करे, मेरी अलोचना करे, देवेंद्र जी के अलोचना करे, यह उनका अधिकार है, लेकिन रास्त हित में ऐसी बाते करना, जो आतंग परस्तों के लिए अपप्रचार का हतियार बन जाए, विदेशों में उनके बयानों के आधार पर भारत पर हमला हो, यह बहुत ही दुर्भाग्य पूर्णा है, ऐसे लोगों को पहचानने की जरुरत है, साथियों, कॉंग्रेस की कन्फूजन, यह तो मुझे समझ आती है, लेकिन शरत पवार, आप जैसा अनुभवी नेता, जब कुछ वोट के लिए गलत बयानी करने लगे, तब बहुत दुख होता है, सबद प्रवार जी को पडोसी देश अच्छा लगता है, यह उनकी मर्जी, वहां के सासक प्रशासक उनको कल्यान कारी लगते हैं, यह भी उनका आकलन है, लेकिन यह पूरा महराष्ट जानता है, पूरा भारत जानता है, पूरी दुनिया जानती है, कि आतंकी फैक्टरी कहां पर है, और जुल्म और शोशन की तस्वीरे कहां से आती हैं, साथियों राजनीती में नेताओं की, दलों की हार्थित होती रहती हैं, लेकिन देश को जिताना हम सभी का दाईत्व होता है।